सब्सक्राइब करिए women circle channel को और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Hi everyone, welcome back to my channel women circle. आज मैं आपके लिए कुछ छोटे छोटे और अच्छे अच्छे टिप्स लेकर आई हूँ। अभी सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और बहुत लोगों की स्किन ऐसी होती है जो बहुत जल्दी रूखी हो जाती है। तो आज मैं बहुत ही अच्छे फेस पैक कुछ बताने वाली हूँ, छोटे छोटे बहुत आसान से टिप्स मैं देने वाली हूँ, जिसको किचन के इंग्रेडिएंट होते हैं आप उन्हीं से ये फेस पैक बना सकते हैं और ये आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा स्मूथ सॉफ्ट बना देगा, आपकी स्किन में नमी को बना के रखेगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। फेस पैक जो मैं बताने जा रही हूँ वो ये है, आपको दो चम्मच शहद ले लेना है और उसमें एक चम्मच आपको बटर ले लेना है और कुछ नींबू की बूंदें बहुत ही कम डालना है, बस आप तीन चार बूंद से ज़्यादा मत डालिएगा। उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसको मिक्स करने के बाद आप अपने फेस पे लगा सकते हैं, नेक एरिया पे लगा सकते हैं, आप अपने हाथों पे लगा सकते हैं और इसको अच्छे से आप मसाज करिए कुछ देर तक। और मसाज करने के बाद आप वैसे ही छोड़ दीजिए आधे घंटे के लिए और उसके बाद आप हल्के गुनगुने पानी से इसको धुल दीजिए। ऐसा अगर आप रोज़ करेंगे तो आपकी स्किन बहुत ही जल्दी एकदम सॉफ्ट हो जाएगी जो रूखी हो गई है और पूरी सर्दियों भर आप इसको डेली यूज़ कर सकते हैं और आपकी स्किन बिल्कुल भी सॉफ्ट रहेगी, नमी बनी रहेगी पूरी तरह और आपकी स्किन रूखी नहीं होगी। अब मेरा जो दूसरा टिप्स है वो तो बहुत ही ज़्यादा आसान टिप्स है, उसमें आपको कुछ नहीं करना, बस सिर्फ और सिर्फ एक इंग्रेडिएंट लेना है, वो है दूध, जो घर पर आपको आसानी से मिल जाएगा। कोई भी घर ऐसा नहीं होगा जहाँ पे दूध ना मिले। आपको बस ये करना है कि उस दूध की मसाज करनी है आपको अपने फेस पे, नेक एरिया पे, हाथ वाले या अगर पैर में, ए, सब जगह जहाँ भी आपको बहुत ज़्यादा ड्राइनेस लग रही है वहाँ आप अच्छे से इसकी मसाज करिए। और मसाज करने के आधे घंटे बाद आप इसको गुनगुने पानी से धो दीजिए। और अगर आप रेगुलर ऐसा करेंगे बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। अगर आप रेगुलर ऐसा करेंगी तो आपकी स्किन बिल्कुल भी सॉफ्ट रहेगी, नमी बनी रहेगी आपकी स्किन में। और इस सबको करने से कलर पहले से फेयर होने लगेगा, क्योंकि सर्दियों के मौसम में ड्राइनेस की वजह से बहुत से लोगों की स्किन का कलर बहुत डल हो जाता है, तो इसकी प्रॉब्लम भी नहीं होगी। और सर्दियों के मौसम में हमें एक चीज़ का ये भी ध्यान रखना है कि सर्दियों के मौसम में हम पानी पीना बहुत कम कर देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। पानी आपको बराबर पीते रहना है और आपको अपनी डाइट में ग्रीन वेजिटेबल का भी पूरा आपको यूज़ करना है और शामिल करना है और आपको जूस वगैरह भी पीते रहना है।
जिससे आपकी स्किन में नमी बनी रहे, आपकी पूरी बॉडी अंदर से हाइड्रेट रहे और बिल्कुल भी ड्राइनेस आपकी स्किन में ना होने पाए। और मेरा जो अगला टिप्स है वो ये है कि आप एक शीशी में ग्लिसरीन ले लें और उसमें कुछ बूंदें नींबू की ले लें और उसमें लगभग दो चम्मच आप गुलाब जल मिला लें और इन सबको आप अच्छे से मिक्स करके एक शीशी में रख लें और इसको रोज़ रात में आप सोते टाइम आपको जहाँ जहाँ भी आपकी स्किन ज़्यादा ड्राई लग रही है आप लगा कर सो जाएं और मॉर्निंग में आप जब नहा लेंगे तो वो सब साफ़ हो जाएगा। और ऐसा करने से आपकी स्किन बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी, आपकी स्किन में नमी बनी रहेगी, आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ और सॉफ्ट रहेगी। इन छोटी छोटी टिप्स को आप फॉलो करिए और मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो इसको लाइक कर दीजिए और मैं आपके लिए इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर प्रेस भी कर दीजिएगा, जिससे मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो सबसे पहले आप तक मिले।